पनोर्मा क्रूप जो सोचता है वो करता है उन्हें बचाने की कोशिश तो भले ही करते हैं लेकिन लाख कोशिशों के बावजूद भी वो नाकामयाब हो जाते हैं और ये BPSC सिक्षक गंगा नदी में डूबने के वज़से इनकी मौत हो जाती है दानापूर में गंगा नदी में डूबने से एक सरकारी टीचर की मौत हो गई जिला प्रशासन पटना को सुक्रवाज सुबह 8 बज कर 45 मिनिट पर ये सूचना प्राप्थ हुई कि दानापूर अनुमंडल स्थित गंगा नदी के नासिर गंज घाट पर एक टीचर नाव पर चड़ते वक्त पैर फिसलने से नदी में डूब गए सिक्षक का नाम अविनास बताये जा रहा है उनके पिता का नाम राज करन प्रशाद है और वो सर्थुआ पटना के निवासी है दरसल ये उत्तक्रमित उच माधमिक विद्याले छोटा कासिम चक्त में पदस्थापित है बतादे तो जिराधिकारी के ओर से सूचना प्राप्त होती ही СDRF की टीम जो है वो घटना स्थल पर पहुँची है इस दल की ओर से डूबने वाले सिक्षक की खोज की जा रही है प्रखंड सिक्षा पदाधिकारी एवं प्रखंड विकाज पदाधिकारी दानापूर को भी घटना स्थल पर भेजा गया है इस दोरान पदाधिकारीों की ओर से खोज अभियान का प्रवेक्षन किया जा रहा है बतादे तो जिलाधिकारी ने दिदेश पर अनुमंडल पदाधिकारी दानापूर एवं सहायक पुलिस अधिक्षक दानापूर भी घटना स्थल पर जा रहे हैं वही जिला अधिकारी ने सिक्षा जिला पदाधिकारी, पटना अपर जिला दन्डाधिकारी, पटना सहायक पुलिस अधिक्षक दानापूर तथा अनुमंडल पदाधिकारी और साथी साथ दानापूर को खोज अभियान की रिपोर्ट लेने को कहा है बतादे तो पटना के दानापूर गंगा नदी के नासिर गंज घाट पर हुई दो नाव की टक्कर में बिपीएसी सिक्षक अविनास कुमार की मौत हो जाती है घटना दरसल वो दानापूर थाना श्यत्र के फक्कर महतो घाट के बताई जा रही है जहांसे भी पेसी टीचर अविनास अर्ने सिक्षकों के साथ नाव पर सवार होकर उत्तक्रमित उच माधमिक विद्याले जा रहे थे दो नाव के बीच जोरदा टक्कर होती है और इसी दौरान अविनास कुमार अचानक लड़कडा पड़ते है और फिर गंगा नदी में गिर जाते है दरसल अगर बताए तो अविनास फतुहा के रहने वाले है इस घटना के खास बात ये रही कि उनके साथ मौजूद लोगों ने उन्हें बचाने का प्रयास तक नहीं किया उनके साथ अन्य साथी सिक्षक भी मौजूद थे उनका कहना है कि अविनास को तैरना नहीं आता था जिसके वज़े से वो डूबने लगा मगर वहां मौजूद नाविक और अन्य लोगों ने उन्हें बचाने की कोशिश तक नहीं की अविनास का चैन BPSC TRE1 के जरिये हुआ था उन्होंने 18 नवंबर 2023 को योगदान दिया था इस घटना के बाद अब सिक्षकों में काफी आक्रोस भी देखा जा रहा ये बड़ी खबर आती है दानापूर से दानापूर के नासिर गंज घाट से जहां दो नावों के बीच अचानक तक्कर हो जाती है और इस तक्कर के वज़े से BPSC सिक्षक, BPSC में बहाली जो सिक्षक है जिनका नाम अविनास कुमार है उनका पैरलर खड़ा जाता है और फिर गंगा नदी में गिल जाते है और डूबने के वज़े से उनकी मौत हो जाती है कहा जा रहा है कि उनके साथ जो सिक्षक मौझूद थे उन्होंने बचाने की कोशिश तो की लेकिन वो बचा न सके हलाकि वहां के मौझूद सिक्षक के उनका कहना है कि वहां नाविक और अनलोग भी मौझूद थे लेकिन उन्होंने इस सिक्षक को बचानने के लिए तनिक भी परियासने क्याब सूचना प्राप्त होते ही जिलाधिकारी नेज़ियारिफ के टीम को वहां भेज दिया है और लाश की तलास जारी की गई है पनौर मंक्रो जो सोचता है वो करता है